नाराज़गी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। नाराज़गी का मतलब होता है कि किसी से हम जब नाराज़ होते हैं या कोई हमसे किसी चीज़ को लेकर गुस्से में होता है या खुश नहीं होता तो उसको हम नाराज़गी कहते हैं। तो नाराज़गी को इंग्लिश में आप Resentment कह सकते हैं। इसके अलावा heartburn भी कह सकते हैं, discontentment भी कह सकते हैं। Discontentment का मतलब कि जब कोई हमसे संतुष्ट नहीं है किसी चीज़ को लेकर, और Displeasure भी आप कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी आंखों में नाराज़गी साफ झलक रही थी, तो आप कह सकते हैं Displeasure was clearly visible in his eyes. Displeasure was clearly visible in his eyes. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी नाराज़गी दूर करने के लिए मैं उससे मिला, तो आप कह सकते हैं I met him to remove his resentment. I met him to remove his resentment.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।